नमस्कार दोस्तों, भारत से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से ट्रैवल करने वाले लोगों के लिए फ़्लाइटों को लेकर कई सारी ज़रूरी खबरें सामने आ रही है। हम आगे इस वीडियो में आ रही इन सारी खबरों को एक एक करके जानने वाले हैं। तो पहली बड़ी खबर यहाँ पर सिंगापुर की तरफ से आ चुकी है। आपको बता दें कि सिंगापुर की गवर्नमेंट अगले सप्ताह से अपनी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को चालू कर सकती है। और इसके अलावा यहाँ से ये भी खबर सामने आ रही है कि वो अपने कोरोना वायरस के नियमों में कुछ ढील दे सकती है, जिससे कि जो लोग भी सिंगापुर में ट्रैवल करके जाएंगे तो वो सभी लोग आसानी से ट्रैवल कर सकेंगे। इसके अलावा अगली खबर यहाँ पर दुबई एयरपोर्ट की तरफ से आ गई है। तो दुबई एयरपोर्ट के लिए इंडिगो एयरलाइंस, एयर इंडिया और इसके अलावा स्पाइस जेट और भी कई सारी एयरलाइंस कंपनियों ने अपनी फ़्लाइटों को चालू कर दिया है। तो यदि आप भारत से दुबई ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो आप भारत की किसी भी एयरलाइंस कंपनी की टिकट बुक करके ट्रैवल करके जा सकते हैं। लेकिन यदि आप इस समय भारत से दुबई जाना चाहते हैं तो आपके पास जी डी आर एफ ए का अप्रूवल होना चाहिए। इसके अलावा यदि आप अबू धाबी या शारजाह जाना चाहते हैं तो फिर आपके पास आई सी ए का अप्रूवल होना चाहिए। अगली अपडेट यहाँ पर सऊदी अरेबिया की तरफ से आ गई है। तो सऊदी की गवर्नमेंट ने अभी भी भारत और पाकिस्तान से अपनी फ़्लाइटों को चालू नहीं किया है। इसको लेकर यहाँ पर मीडिया चैनल्स की तरफ से, भारत सरकार की तरफ से और पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से लगातार रिपोर्टिंग की जा रही है। लेकिन अभी तक सऊदी सरकार ने भारत से और पाकिस्तान से अपनी फ़्लाइटों को चालू करने को लेकर कोई भी डिसीजन नहीं लिया है। इसके अलावा अगली खबर यहाँ पर बढ़ते हुए टिकट के दामों को लेकर आ रही है, जहाँ पर आपको यूके और यूएसए ट्रैवल करने के लिए दो लाख से लेकर चार लाख रुपए तक खर्च करने पड़ रहे हैं। तो उसको लेकर यहाँ पर कई बड़े मीडिया चैनल्स की तरफ से खबर आई है, जिसमें कि ये बताया जा रहा है कि भारत सरकार नॉर्मल इंटरनेशनल फ़्लाइटों को नहीं चालू कर रही है और केवल Air Bubbles के तहत ही इन दोनों देशों से अपनी उड़ानों को चालू किया है। यही कारण है कि इस समय भारत में टिकटों के दाम में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि Air Bubbles के तहत भारत सरकार इन सभी देशों से कुछ स्पेशल एग्रीमेंट करती है, जिसमें कि पैसेंजर्स कनेक्टिंग Flight नहीं ले पाते हैं और दूसरे देश भी भारत से अपनी फ़्लाइटों को चालू नहीं कर पाते हैं, जिस कारण से फ़्लाइटों की टिकट काफ़ी महंगी हो जाती है और काफ़ी लिमिटेड तौर पर ही फ़्लाइटें ऑपरेट होती है। यही कारण है कि इस समय ट्रैवल करने वाले पैसेंजर्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा है और फ़्लाइटें केवल कुछ लिमिटेड तौर पर ही ऑपरेट हो रही है, जिस कारण से फ़्लाइटों के दाम में बढ़ोतरी हो चुकी है। तो यदि भारत सरकार चाहे तो नॉर्मल इंटरनेशनल फ़्लाइटें चालू कर दे, जिससे कि जो टिकट के प्राइस इस समय बढ़ रहे हैं वो सारे टिकट के प्राइस पहले जैसे हो जाएंगे। तो दोस्तों ये सारी Latest अपडेट आ रही थी इस समय अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को लेकर, जिसकी खबर आपको इस वीडियो में मिली है। ऐसी और Latest खबरों को यदि आप जानना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।